नमस्ते दोस्तों, स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर आज मैं आपको होम्योपैथी के अंदर लहसुन से बनी हुई दवा एलियम सेटाइवा एलियम सेटाइवा का मैं आपको प्रयोग बताऊँगा। देखिए, एलियम सेटाइवा जो अपन रात दिन लहसुन खाते हैं उससे ही बनती है, लेकिन लहसुन जितना जल्दी लाभ नहीं करता उससे जल्दी लाभ उससे बनी हुई एलियम सेटाइवा का मदर टिंचर करता है। खास बात तो ये कि हाई ब्लड प्रेशर को ये बहुत जल्दी कंट्रोल में करती है। ये एक कितनी अच्छी दवा हो गई, क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर एक ऐसी बीमारी है कि प्राय सभी इससे परेशान रहते हैं। जब बीपी बढ़ जाता है किसी कारण से, आप गोली खा रहे हैं हाई ब्लड प्रेशर की, उसके उपरांत भी अगर कोई से बोलचाल, वाद विवाद, तनाव, टेंशन, किसी का दुखद समाचार, कोई भी कारण अगर आपका बीपी गोली खाते हुए भी बढ़ जाता है तो उसको कम करने के लिए दो उपाय हैं। पहला उपाय आपको ये करना है कि एक कप गुनगुने पानी में एक पूरा नींबू निचो के चाय की तरह घूंट घूंट आप पी जाइए। आधी घंटा में आपका बीपी 10-12 पॉइंट 15 पॉइंट कम हो जाएगा। ये घरेलू और एलियम सेटाइवा का प्रयोग कीजिए। एलियम सेटाइवा का प्रयोग आधे कप पानी में हाई ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए, अथवा ब्लड प्रेशर जिनको नॉर्मल रहता ही नहीं है गोली खाते हुए भी, यूँ मान के चलिए कि भाई नब्बे और एक सौ पचास साठ रहता है, तो उनको भी इसका प्रयोग करना चाहिए। और हाई ब्लड प्रेशर के लिए एलियम सेटाइवा का <clears throat> आधे कप पानी में 25 बूंद दिन में तीन से चार बार प्रयोग करें। और एकदम अगर बीपी बहुत ज़्यादा है तो एलियम सेटाइवा मदर टिंचर का 20-20 बूंद या 25 बूंद आधे कप पानी में एक एक घंटे से तीन खुराक ले, उसके बाद दिन में तीन बार लेना शुरू कर दें। ये हाई ब्लड प्रेशर को बहुत जल्दी कंट्रोल करता है। जबकि आप और हम घरों में लहसुन खूब पड़ा है और बीपी बढ़ गया तो आप लहसुन को कूट पीट के उसका रस निकाल के अगर आप पी लेंगे तो वो इतना जल्दी बीपी कम नहीं करेगा, जबकि उससे बनी हुई एलियम सेटाइवा मदर टिंचर इसको कम करती है। दूसरी बात कि आंतों की काम करने की ताकत को ये दवा बढ़ाती है। आंतों में, बड़ी आंतों में अगर सूजन आ गई कोई बीमारी की वजह से, स्थिति विस्फोटक हो तो एलियम सेटाइवा की 20 से 40 बूंद पिएँ तो 30 से 45 मिनट के अंदर धमनी का रक्तदाब आर्टेरियल हाइपोटेंशन की अवस्था शुरू हो जाती है और रोग ठीक हो जाता है। इसकी 30 बूंद भी ले सकते हैं। यदि किसी रोगी की पाचन शक्ति कमजोर हो गई हो, इसके साथ ही नजले का रोग भी हो, तो उस व्यक्ति को एलियम सेटाइवा औषधि का प्रयोग कराना चाहिए, जिसके फलस्वरूप उसका रोग ठीक होता है, उसकी पाचन शक्ति भी सही हो जाती है। जो व्यक्ति अधिक मांस का सेवन करते हैं उनके शरीर में एलियम सेटाइवा बहुत जल्दी फास्ट काम करती है। कुल्ले में दर्द, पेशियों में दर्द और फेफड़ों में टी बी, इन रोगों को ठीक करने के लिए एलियम सेटाइवा का प्रयोग करना चाहिए। जो फेफड़ों की टी बी का रोगी होता है तो उसको बलगम को बाहर फेंकने में बड़ी ताकत लगानी पड़ती है। तो टी बी के रोगी लंग्स से इन्फेक्शन जो हो गया है तो एलियम सेटाइवा का मदर टिंचर 25-20 बूंद आधे कप पानी में दिन में तीन बार लेने से उसका कफ है पतला होके आसानी से निकलता है और रोग धीरे धीरे ठीक होता है। खांसी बहुत तेज होती है और बलगम नहीं आ रहा हो तो शरीर का तापमान सामान्य हो तथा वजन अधिक बढ़ गया हो और नींद भी ठीक से ना आती हो, इसके साथ खूनी कफ निकलता हो यानी कि कफ में खून आता हो, इस प्रकार के लक्षणों को यदि कोई रोगी है तो उसके रोग को ठीक करने के लिए एलियम सेटाइवा का प्रयोग होना चाहिए। एलियम सेटाइवा इसके अलावा पेट के अंदर रोगी को जलन होने के साथ डकार आ रही हो, भूख इतनी तेज हो जैसे राक्षसी भूख, किसी चीज़ का परहेज न करने पर बहुत अधिक परेशानी हो रही हो, कब्ज के साथ अंतड़ियों में लगातार हल्का हल्का दर्द हो, जीभ का रंग पीला पड़ गया हो और इसके साथ साथ उस पर लाल लाल रंग के दाने हो गए हों, तो ऐसे लक्षण वाले रोगी को एलियम सेटाइवा का प्रयोग कराना चाहिए। लंग्स के ऊपर इसका कितना बड़ा काम है। रोगी को सांस लेने में परेशानी हो रही हो तथा गड़गड़ाहट हो रही हो, जब रोगी बिस्तर से उठता है तो उस समय खांसी के साथ बलगम निकलता है जो बहुत चिपचिपा और बदबूदार होता है। बलगम को बाहर फेंकना कठिन होता है। रोगी ठंडी हवा सहन नहीं कर पाता, श्वास नलिका फैल जाती है। रोगी को छाती में ऐसा दर्द होता है जैसे कि किसी ने उसकी छाती में भाला घोंप दिया हो, इस तरह का दर्द। इस प्रकार के लक्षण यदि किसी रोगी में हैं तो उसके रोग को ठीक करने के लिए एलियम सेटाइवा का प्रयोग कराना चाहिए। बहन बेटियों के स्तन में सूजन के साथ दर्द, मासिक धर्म के समय में योनि तथा स्तनों पर फुंसियाँ निकल आती है, इस प्रकार के लक्षण यदि किसी स्त्री में हो तो एलियम सेटाइवा से लाभ होता है। इसके रोगी का सिर भारी भारी महसूस होता है, कनपट्टियों में कुछ टपकने जैसा महसूस होता है, नजले के कारण बहरापन रोग हो जाता है। इस प्रकार के लक्षणों से पीड़ित रोगी को एलियम सेटाइवा का प्रयोग कराना चाहिए। खाना खाने के बाद मुंह खाना खाने के बाद और रात के समय मुंह से मीठी लार निकले, जीभ के ऊपर या कंठ के अंदर बाल जैसी कोई चीज महसूस हो, यानी कि जीभ पे और कंठ में ऐसा लगता है कि जैसे कोई बाल पड़ा हो। इस प्रकार का अगर कोई लक्षण किसी रोगी में है तो एलियम सेटाइवा से वो निरोग होगा। इसके जो मुकाबले की दवा है, इसके जो रिलेटिव मेडिसिन है एलियम सेटाइवा की, वो हैं nux vomica, colocynthis, digitalis, ignatia, lycopodium और ब्रायोनिया। ये इसके समकक्ष दवाइयाँ हैं। इन औषधियों से एलियम सेटाइवा औषधि की तुलना कर सकते हैं। और जो मांसाहारी होते हैं उन पर इसका असर अधिक होता है और शाकाहारी पर कम।
इसका ये मतलब नहीं कि काम नहीं करेगी शाकाहारी पे, हम बिल्कुल शाकाहारी हैं तो भी हम एलियम सेटाइवा का प्रयोग करते हैं। कभी बीपी बढ़ता है तो बराबर काम करती है और लहसुन हम खाते हैं। हाँ तो ये दवा सेनेगा, कैप्सिकम और आर्सेनिकम और काली नाइट्रिकम औषधि के बराबर ही गुण रखती है। इसके अधूरे काम को अगर आप एलियम सेटाइवा किसी को देते हैं या लेते हैं और उसके रोग पूरा ठीक नहीं हुआ, काफ़ी ठीक हो गया, थोड़ा कम रह गया, तो उसको आर्सेनिक एल तीस कुछ दिन देने से वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर एलियम सेटाइवा यानी कि लहसुन का जो ये मदर टिंचर है, इससे अगर शरीर के अंदर कोई हानिकारक प्रभाव हो गया हो, मान लीजिए आप एलियम सेटाइवा का मदर टिंचर ले रहे हैं और आपको बेहतर फीलिंग नहीं है, तो लाइकोपोडियम 200 की एक खुराक ले लीजिए, वो आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। इसकी तीन पोटेंसी, छः पोटेंसी, तीस पोटेंसी, ये भी काम बढ़िया करती है दिन में तीन बार। टी बी रोग को ठीक करने के लिए एलियम सेटाइवा की चार से छः ग्राम की मात्रा का प्रयोग करना चाहिए। जब घाव हल्का हो तो प्रतिदिन कई मात्राओं में बांटकर उपयोग करना चाहिए। <clears throat> दोस्तों देखिए, मैं एक बात बताता हूँ आपको। ग्रंथों में कुछ लिखा होता है और अनुभव है वो सत्य होता है। अनुभव जो है वो सत्य है, लिखा जो भी है वो भी ठीक है। एलियम सेटाइवा का मदर टिंचर, इसको आप अगर 20 बूंद आधे कप पानी के अंदर पिएंगे तो आपको यूं लगेगा कि एकदम मुंह आपका तुर्रा हो जाएगा। कैसा तुर्रा होगा? लहसुन जैसा। तो जो लहसुन खाने वाले हैं तो उनको लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं, वो आराम से ले लेंगे। लेकिन कोई बहन बेटी या कोई साधु संत अथवा जो बिल्कुल चतुराई वाले व्यक्ति जो मांस खाना छोड़ के लहसुन प्याज को छूते भी नहीं है, ऐसे लोग, उनको अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम हो, बीपी हाई हो या कोई आंतों में दर्द हो, तो उनको एलियम सेटाइवा मदर टिंचर में न दे करके <clears throat> पोटेंसी में देना चाहिए। पोटेंसी के अंदर न कोई बदबू है और न कोई खुशबू है। तीस पोटेंसी दिन में तीन बार दे दीजिए, छः पोटेंसी हो तो भी दिन में तीन बार दे सकते हैं। और जिनका बीपी हाई हो गया हो, उस वक्त पोटेंसी इतना बढ़िया काम नहीं करेगी जितना इसका मदर टिंचर काम करेगा। तो जो हाई ब्लड प्रेशर के रोगी हैं और वो अपने ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए क्रेटागस, अर्जुन, इस तरह जो दवाइयों का जो प्रयोग करते हैं हार्ट टॉनिक के रूप में, जो होम्योपैथी की ये बहुत बढ़िया मदर टिंचर है क्रेटागस और ये <clears throat> तो उनके साथ के अंदर एलियम सेटाइवा का मदर टिंचर शामिल कर देना चाहिए। और जो लहसुन से जिनको कुछ मन में विचार होता है तो वो जब ही इसका प्रयोग करें, जब उनका बीपी हाई हो तो चार पाँच दिन प्रयोग कर लें इसका मदर टिंचर, उसके बाद बंद कर दें। बाकी क्रेटिगस का जो मदर टिंचर है और अर्जुन का है, <clears throat> ये हमेशा ही लेना चाहिए जो हाई ब्लड प्रेशर के और कोलेस्ट्रॉल के और जिनका हार्ट कमज़ोर हो, यूँ मान के चलिए जिनको स्टेंट लगा हो, जिनका बाईपास हो गया हो, तो आगे जाकर के फिर कोई हृदय में प्रॉब्लम न आती। इसके लिए क्रेटेगस मदर टिंचर दस बारह बूंद, अर्जुन जो अर्जुन पेड़ होता है उसकी छाल से मदर टिंचर वो ज़्यादा काम करता है, बनिस्बत अर्जुन की छाल की आयुर्वेद में बहुत प्रचलन है। तो अर्जुन का मदर टिंचर दस पंद्रह बूंद और क्रेटेगस का मदर टिंचर दस पंद्रह बूंद, ये हमेशा लें, इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं। लेकिन बढ़े हुए रक्तचाप को कम करने के लिए इसमें आप एलियम सेटाइवा का मदर टिंचर प्लस कर सकते हैं। ये हाई ब्लड प्रेशर की एक रामबाण दवा है। और वैसे भी आयुर्वेद के अंदर दो कुली लहसुन की खाने का विधान है। वो लहसुन कितना निरोगा होता है ये आपको मालूम है, लेकिन देखिए हर चीज़ की अपनी जाति होती है, हर चीज़ की अपनी एक तासीर होती है, उसको कोई बदल नहीं सकता, मैं भी नहीं बदल सकता। इसलिए जो बिल्कुल सात्विक हैं, जो प्याज भी नहीं खाते हैं, और बिल्कुल सात्विक हैं और नित्य नेमी हैं, भगवान की माला फेरते हैं तो ऐसे व्यक्तियों को इसका मदर टिंचर उनको पूछ करके और बहुत सोच समझ के देना चाहिए। उनको एलियम सेटाइवा का पोटेंसी के अंदर प्रयोग कराना चाहिए। पोटेंसी चाहे कोई भी दवा की हो, उनमें न कोई बदबू होती है और न कोई खुशबू होती है। दोस्तों, आज मैंने आपको लहसुन से बनी हुई दवा एलियम सेटाइवा, एक बेहतरीन मदर टिंचर, ये इंडियन सबसे बढ़िया काम करता है। आप जर्मनी में फालतू पैसा बर्बाद ना करें। Allium sativa mother tincture high blood pressure के लिए रामबाण दवा है, आंतों की सूजन के लिए रामबाण दवा है। बाकी मैं बता चुका, अब तो आपको मेरा वीडियो सब्सक्राइब करना।